हलो दोस्तों, फॉरंग की दुनिया में आपका स्वागत है, मेरा नाम है कोमल और मैं रहती हूँ जर्मनी में और आज हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे जर्मनी आसानी से मू हो सकते हो और वो भी एकदम कम पैसों में या एकदम बजट में है, in fact free कैसे आप जर्मनी आसकते हो इसमें मैं वो सारे तरीके बताने वाली हूँ, जिसमें से एक तरीका वो भी है, जैसे मैं आई थी और बहुत सारे लोग जिनको मैं यहाँ पे मिली हूँ, वो भी इस तरीके से आये हैं ना ही आपको किसी एजेंट को पैसे देने हैं, ना ही आपको किसी को कोई fees पे करनी हैं डिरेक्ली आप जर्मनी कैसे आ सकते हो, वो बताने वाली हूँ, मैं इस वीडियो में, तो ये वीडियो एंट तक जरूर देखना देखो पहले तरीके की बात करते हैं, जिसके तुरू आप जर्मनी में फ्री में पढ़ सकते हो तो यहाँ पे फ्री में मतलब मैं एक्चल में बताने वाली हूँ कि आप बिना कुछ पैसे यहाँ पे किये कैसे पढ़ सकते हो तो देखो आपको तो पताई होगा कि किसी भी यूनिर्सिटी में अगर आप पढ़ने आते हो जर्मनी में तो आपको जो blocked account की amount है वो side में रखनी पढ़ती है मतलब वीजा के लिए जब आप apply करते हो तभी आपके account में 11,000 euro तक की amount होनी चाहिए पट वो amount बड़ी होने के वज़े से बहुत सारे students का ये भी question होता है कि इतनी बड़ी amount हम कैसे arrange करे तो उसी चकर में बच्चे loan लेते हैं या you know they figure out some way कि जिसके तुरू हम ये amount blocked account में save करें और जर्मनी आने के बाद ये use हो सके तो एक तरीका है जिसके तुरू आपको blocked account की भी जरुवत नहीं पड़ेगी and that is if you apply for scholarships आप scholarship के लिए apply कर सकते हो जर्मनी बहुत सारी ऐसी different different scholarships offer करता है and in fact मैं बहुत सारे students को यहाँ पे मिली हूँ जिनोंने scholarship apply करके directly यहाँ पे जर्मनी पढ़ने आये हुए है और उनको blocked account की amount pay करनी नहीं पड़ी तो आपको अगर scholarship मिल जाती है तो आपको blocked account की जो amount है वो नहीं दिखानी पड़ती तो यहाँ पे मैं mention कर रही हूँ कुछ ऐसी scholarship जो actually बच्चे apply कर चुके है जो यहाँ पे पढ़ रहे हैं तो उनी को मैंने consult करके उनके experience की basis पे यहाँ पे यह scholarships मैं mention कर रही हूँ आप देखना कि क्या क्या requirement है और उसके थूँ यह scholarships apply कर सकते हो इसके अलावा मैं instagram पे बहुत सारी real share करती हूँ जहाँ पे मैं बहुत सारी scholarships भी ऐसे बताते रहती हूँ जो एक specific deadline में आपने apply करनी होती है आने के बाद या फिर आने से पहले तो वो भी आप check कर सकते हो और आप में से कुछ करेंगे कि अगर हमें scholarship नहीं मिलती है तो हम क्या करें हम budget में Germany कैसे पड़े इसका भी कोई तरीका बताओ तो यहाँ पे मैं बताना चाहूंगे एक ऐसा तरीका जिसके थूँ आप क्या कर सकते हो दो साल का है आपका लगालो master's का course है उसमें से आप जो पहला साल है वो आप online कर सकते हो और दूसरा साल जो है आपका course का वो आप Germany आके proper अपने classroom trainings करके proper आपका course complete कर सकते हो और इसके लिए आपको जो degree मिलेगी ना वो बिल्कुल जर्मनी में आके दो साल पढ़ाई करने के बराबर की ही degree होगी and the best thing is कि इससे आप 40% तक की amount save कर पाओगे तब जैसे लगा लो आप पहला साल अगर online पढ़ाई करते हो तो आप save करते हो आपका accommodation आपके बाकी के expense और आपको बस एक और जो साल बचता है उसी का खरचा करना पड़ता है तो इस तरीके से आपकी cause भी बच जाती है आपको degree भी मिल जाती है यहाँ पर मैं mention करना चाहूंगी upgrade abroad के बारे में जो यह opportunity आपको दे रहा है तो इनके आप अगर website पर देखोगे तो यहाँ पर बहुत सारे different courses है right from management, data science, engineering, मतलब different different तरीके courses है जो आप आपके interest के हसाफ से choose कर सकते हो and in fact जो Germany की best universities है यह वो courses offer कर रही है यह जो junior cities है जहाँ पर यह courses offer हो रहे है यह बड़ी-बड़ी cities में है जर्मनी के जैसे की Frankfurt, Berlin, Munich तो इससे क्या होगा कि आप जिस बड़ी city में मू होते हो वहाँ पर आपको exposure भी मिलेगा networking करने की opportunity मिलेगी तो आप अगर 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 बड़ी city में आते हो तो आपको यहाँ पर पार्ट टाइम job opportunities भी जादा मिल जाएगी compared to the small towns या चोटे गाउ जोमनी के and आपको पता ही होगा कि एक बार आपकी master's की degree complete हो जाती है तो आपको 18 months का वीजा मिलता है यहाँ पर रहने के लिए और job search करने के लिए and already अगर आप बड़ी city में होगे तो आपको job opportunities भी आसानी से मिल जाएगी क्योंकि सारी बड़ी-बड़ी companies जो है बड़ी cities में होती है तो exposure के साथ-साथ यहाँ पर opportunities भी आसानी से मिल जाती है लास्ट यह जब अपना meet-up हुआ था इंडिया में तब मैं अलड़ी बहुत सारे स्टूनेंट्स को मिली जो अपना जो कोर्स है अपग्राइड अबरॉड की तुरू कर रहे थे और इस साल वो जर्मनी आवी चुके है तो आप अगर affordable तरीक से जर्मनी में पढ़ना चाहते हो तो आप अपग्राइड अबरॉड की लिंक चेक कर सकते हो in fact वो आपको शुरुआत से एंड तक सारी चीजों में help करेंगे right from consultation, visa process, accommodation, part-time job, full-time job assistance उन सारे process के दोरान and in fact मैंने जो link दिये description में वो आप चेक करते हो तो आप 35,000 रुपीज का discount भी पाते हो तो वो भी link आप जरूर चेक करना इससे आपको discount भी मिल जाएगा affordable तरीके से जर्मनी में आके पढ़ाई भी कर सकते हो degree जो है वो भी equivalent मिल रही है तो इस तरीके से अगर पैसे save हो रहे है तो क्यों नहीं right तो आपने अगर अपनी school complete करी है और उसके बाद आप चाते हो कि मुझे तो जर्मनी जाना है और वो कौन सा तरीका है जिससे मैं एकदम सस्ते में जर्मनी जा सकता हूँ या free तरीके से जर्मनी जा सकता हूँ तो I would say house building is the best way house building जैसे vocational training है उसे जर्मनी में house building कहते है तो आपको अगर bachelor's या फिर master's करने के लिए जर्मनी नहीं आना है तो school के बाद ये vocational training को option है जर्मनी में जिसमें आपको पढ़ाई के साथ साथ या पर पैसे भी मिलेंगे तो basically house building एक तरीका होता है जिसमें आप companies को apply करते हो और आपको वो एक special skill जो है जिसमें आप house building करना चाते हो vocational training करना चाते हो उसमें आपको theory lessons पढ़ाई जाते है और साथ में आपको practical training भी दी जाती है और इसके लिए आपको salary भी मिलती है per month मतलब per month salary जो है वो लगा लो 700 euro से 1500 euro तक आपको per month मिलती है और यहाँ पे 300 से भी जादा ऐसे different courses है vocational training जिसमें आप कर सकते हो and right from nursing, electrician, technician, lab assistant ऐसे बहुत सारे fields है in fact मैंने एक video बनाई है proper जिसमें पूरा मैंने mention कर दिया है कि outbuilding करने के लिए क्या prerequisites है, क्या qualification आपकी होनी चाहिए, आप कैसे apply कर सकते हो so I would say इस तरीके से क्या है आपको blocked account की भी जरुरत नहीं पड़ती है क्योंकि basically आपको company जो है, जहाँ पे आपको job मिल जाती है जहाँ पे आपको training देने के लिए company ready है, वहाँ पे आपको salary मिलती है खुद हर month, तो that's the reason जहाँ पे आपको उस particular amount के उपर salary already company provide कर रही है, तो उस case में आपको visa के दौराद blocked account की भी जरुरत नहीं पड़ती और आप नहीं चाहते हो कि Germany जाके मैं और दो साल लगा के वापस वहाँ पे पड़ाई करो but मेरे पास work experience है, तो क्यों ना मैं उस basis के उपपर directly Germany में job apply करो तो यह एक तरीका है कि work experience का आप use करके directly Germany में job apply कर सकते हो and that is also a way जिससे बहुत सारे लोग, in fact हम लोग भी directly Germany move हुए है और इस तरीके से आपको ना ही किसी agent को पैसे pay करने पड़े थे ना ही किसी को बताना पड़ा था कि मेरा visa लगा लो जिससे मुझे बहार नौकरी मिल जाए तो यह तरीका है अगर आप जहाँ पे भी बैटे हो, जिस भी country में वहाँ से अगर आप online job apply करो और वो company जहाँ पे आप job apply कर रहे हो वो आपका interview लेगी online सारी जो आपकी process है, job contract आपको मिलेगा, आपने जो nearest आपका embassy है वहाँ पे आपना visa लगाना है National D visa, basically आपको work permit मिलेगा, फिर you blue card मिलेगा उस basis पे आप Germany मू हो सकते हो और जो भी highly skilled professionals है, IT background के, tech background के, project management, different different जो background के लोग है उनको जर्मनी में directly यहाँ पे opportunity मिल रही है, because of the ongoing labor shortage पिछले 5-6 सालों में यहाँ पे हमने इतने जादा IT and different companies में, Indians को and बहुत सारे जो foreign workers है उनको आते हुए देखा है, क्योंकि यहाँ पे जर्मनी में उतनी openings है और यहाँ पे वो फुल्फिल करने के लिए इनके लोग नहीं है That is the reason foreigners को यहाँ पे opportunity मिल रही है आप अगर मेरी वीडियोस देख रहे हो कुछ टाइम से आपको पता ही होगा मैंने बहुत सारी websites भी share करिये कि कहाँ पे आप apply कर सकते हो and interviews भी share करिये उन लोगों के जिनको यहाँ पे मतलब आ गये है after applying for jobs online So I would say if you have experience, there are some websites जो already मैं अपनी बहुत वीडियोस में बताती हूँ जहाँ पे आप online directly job apply कर सकते हो और Germany आ सकते हो अभी job की बात कर ही रहे है और आपको अगर already work experience है आप किसी company में काम कर रहे हो और अगर वो international company है और जिसकी branch शायद से जर्मनी में हो सकती है तो that is also one way कि आप internal transfer ले सकते हो उस case में क्या है आपको local contract मिल जाएगा जर्मनी का और आप उसी company के लिए जर्मनी आके काम कर सकते हो और यहां के payroll पे काम कर सकते हो तो that is also one way जहाँ पे मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को मिली हूँ जो directly ऐसे internal transfer लेके जर्मनी आये हुए है और आप में से कोई married couple यह वीडियो देख रहा है और सोच रहा है कि हम कैसे जर्मनी मूँ हो जाए एकदम affordable तरीके से तो देखो एक तरीका है जिसमें से क्या होगा कि दोनों में से like husband wife में से एक जन को अगर job मिल जाती है जर्मनी में हो सकते है जर्मनी जिसको भी main applicant को job मिल जाती है तो and जो spouse है वो जर्मनी आने के बाद यहाँ पर काम भी कर सकते है and इसी वेसे मैं बहुत सारे ऐसे couples को जानती हूँ जो असानी से यहाँ पर मूँ हुए है and जो IT field के है for example spouse जो है वो इंडिया में उन्होंने फिर resign कर दिया वहाँ पर जो husband है उनके साथ मूँ हुए यहाँ पर and they already had work experience तो यहाँ पर आने के बाद आप वैसे भी allowed होते हो as a dependent काम करना तो उन्होंने फिर यहाँ से job apply करी तो इस तरीके से भी आप आसानी से जर्मनी में मूँ हो सकते है इन सारी जो तरीके जो मेंने मैंने मेंचन करे है इनके उपर तो एक specific video भी बनाई हुई है मैंने हर topic के उपर तो वह अपने अगर नहीं चेक करी है तो वह रही आप चेक कर सकते हो वाकि जो link मैंने मेंने मेंचन करी है Upgrad Abroad की वह दिस्रिप्शन में है वो चेक करना, अल्रेडी आप उससे बहुत पैसे सेव कर सकते हो और मैं परसनली बहुत सारे यहां पर लोगों को मिली हूँ जिन्हों ने अल्रेडी अबग्राइब अब्राइब के तुरू अन्रोल किया है और यहां पर पढ़ने आए हैं and in fact they have also started working so I am definitely sure this is going to help as well so I hope अपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो लाइक करना, इसे और भी लोग के साथ शेयर करना and अगर अब भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना and by the way, यह जो लोकेशन है, यह है फ्रैंकफर्ट का आल्टोपर एरिया one of the touristic places, मेरी वीडियो में आपने देखा होगा but आज आपने आसपास skyline भी देख ली जो UBS bank है वहां पे, वो है, पीछे और Deutsche Bank और वो सारी banks भी है और एक तरफ आल्टोपर जो है old and new का mixture है, Frankfurt and that's the reason this is Frankfurt for you take a look at the skyline and let's meet each other in our next video until then, आफ़ी देजीन